So all right, hey guys, what's up everybody? My name is Aryan and you are watching your own channel. तो गाइज आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं JAC Delhi Spot Round 2023 को लेके। देखो अभी हमारा रिसेंटली एक नोटिस आउट हुआ है जो कि स्पॉट राउंड की गाइडलाइंस के बारे में, वो पीडीएफ आपको जैक दिल्ली की साइट पे मिल जाएगा। तो बेसिकली आज की वीडियो में हम उसी पीडीएफ को डिस्कस करेंगे। आपके जितने भी डाउट्स हैं ना कि कौन-कौन स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, क्या हमारा वेन्यू डेट टाइमिंग रहने वाली है, वैकेंसीज से रिलेटेड जो भी डाउट्स हैं, सब ऑलमोस्ट इस वीडियो में आपके क्लियर हो जाएंगे। ओके, तो देखो सबसे पहले मैं एक डाउट क्लियर कर दूं आप लोगों का कि कौन-कौन स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं। पहले तो वो एलिजिबल ही नहीं है जिन्होंने जैक दिल्ली में अब तक रजिस्टर ही नहीं करा था, समझ रहे हो। जैक दिल्ली में जिसने वो रजिस्टर ही नहीं किया, जो फीस थी रजिस्ट्रेशन फी वो पे ही नहीं करी, वो एलिजिबल ही नहीं है अब की बार। सिर्फ वही एलिजिबल है जिन्होंने रजिस्टर कर लिया था। क्योंकि लॉजिकल सोचो ना, लॉजिकली कि अगर फ्रेश रजिस्ट्रेशन फिर से ओपन कर देंगे तो कंपटीशन फिर से इंक्रीज हो जाएगा, तो जिनकी रैंक एक डेढ़ दो लाख है उनको फिर से एडमिशन नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए अब फ्रेश रजिस्ट्रेशन ओपन नहीं होगी, जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड थे उनको, उनको ही एडमिशन मिलेगा, समझ रहे हो। अब दूसरा डाउट, सबको ये लगता है कि यार जनरल कैटेगरी की तो कुछ ही वैकेंसीज है, बायोटेक में एक ही है, मैकेनिकल में एक ही है, तो जाने का क्या फ़ायदा। बट ऐसा नहीं है, आपको ट्राई करना है, आपको जाना है वहाँ पे। इसका रीज़न बताऊँ, देखो क्या होता है, मान लो सेकंड थर्ड फोर्थ को हमारा होना है, मतलब जो हमारी शेड्यूल आया था काउंसलिंग स्टार्ट होने से पहले उसमें यही लिखा था कि सेकंड थर्ड फोर्थ को हमारा स्पॉट राउंड होना है फिजिकल। अब उसमें क्या होगा, वैकेंसीज आती है ना, तो वैकेंसीज के हिसाब से, कैटेगरीज के हिसाब से ये टाइमिंग्स डिवाइड कर देते हैं। तो यूजुअली क्या होता है, पहले एस सी एस टी को रखेंगे, फिर ओबीसी को रखेंगे, लास्ट डे रखते हैं जनरल को। अब होता क्या है, मान लो एससी की चार सीटें खाली हैं बायोटेक में और सिर्फ दो ही कैंडिडेट्स आए एससी के, तो दो को तो अलॉट हो गया, बट बची हुई दो सीटों का क्या होगा, वो नेक्स्ट कैटेगरी में कन्वर्ट हो जाएगी। तो करते करते लास्ट में हमारी जनरल होती है, तो जो भी सीट्स हमारी वैकेंट रह जाती है ना कैटेगरीज में, वो सारी लास्ट डे कन्वर्ट हो जाती है जनरल कैटेगरी में, समझ रहे हो। तो इसलिए लास्ट डे कुछ भी हो सकता है, मतलब अगर आपका लक होगा तो आपको अच्छी सीट मिल सकती है। इसलिए मैं ये कहूँगा कि ट्राई ज़रूर करना वहाँ जाके एक बार, ठीक है। फिर एक डाउट और, सबको ये लगता है कि भैया स्लाइडिंग राउंड हो गया, इसके बाद क्या अब हमें फ्रीज करना पड़ेगा, अगर फ्रीज नहीं करेंगे तो क्या हमारी सीट चली जाएगी। देखो ऐसा बिल्कुल नहीं है, स्पॉट राउंड में आपका अपग्रेडेशन चलता रहेगा धीरे धीरे, मतलब स्पेशली गिवन है यहाँ पे आपकी जो, अ, ब्राउशर था, जो काउंसलिंग शेड्यूल था, उसमें साफ साफ ये गिवन है, candidates can freeze their allotted seat if they do not want any upgradation in seat institute as per their filled choice during spot round. देखो फ्रीज वो करेंगे जिनको अपग्रेडेशन नहीं करवानी अपनी स्पॉट राउंड में, ड्यूरिंग स्पॉट राउंड, समझ रहे हो? तो इसलिए उसको फ्लोट पे रहने देना, बेस्ट से बेस्ट सीट आपको अलॉट हो जाएगी। ऐसा नहीं कि जो आपको सीट मिली थी वही चली जाएगी, ऐसा नहीं होने वाला, ठीक है। तो इस शेड्यूल के हिसाब से तो ये था कि फर्स्ट को हमारी जो वैकेंसीज थी वो डिस्प्ले होनी थी, सेकंड थर्ड फोर्थ को फिजिकल रिपोर्टिंग। बाकी देखो क्या पता एक शेड्यूल फिर से आए। अब देखो जो हमारा वेन्यू है, वेन्यू फॉर स्पॉट राउंड के हमारा NSUT द्वारका, इसका अच्छे से पूरा वो गिवन है, लोकेशन वगैरह अच्छे से गिवन है, तो आप आ सकते हैं। ओके, वहाँ पे भी आपको APJ lecture, lecture theatre complex में जाना है, वहाँ पे रिपोर्ट करना है बेसिकली। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वहाँ अंदर आप किसी से भी पूछेंगे वो आपको गाइड कर देंगे। मोस्टली स्टूडेंट्स वहीं जा रहे होंगे हमारे। ओके, बात कर लेते हैं कौन कौन स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं। देखो वो तो बिल्कुल एलिजिबल नहीं है जिन्होंने जैक दिल्ली में कभी रजिस्टर ही नहीं करा था। ओके, कौन, अब देखो जिन्होंने जेई दिया है वो तो ऑब्वियसली वो तो होंगे ही एलिजिबल, और जिन्होंने जैक दिल्ली में रजिस्टर किया, जिन पे एक सीआरएल रैंक है। अब कौन कौन एलिजिबल है? JAC Delhi registered candidates who have not been offered any seat, जिनको अभी तक एक भी सीट अलॉट नहीं हुई है। मान लो, मान लो मेरे पे DTU की मैकेनिकल है, तो मैं एलिजिबल नहीं हूँ वहाँ पे जाके स्पॉट राउंड में अप्लाई करने के लिए, बट लेकिन अपग्रेडेशन तो होती रहेगी। एलिजिबल वो लोग हैं जिनके पास कोई सीट है ही नहीं, समझ रहे हो। फिर इसमें वो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं जिनको अलॉट हो गया था बट लेकिन वो कॉलेज में रिपोर्ट नहीं कर पाए। ऑब्वियसली अगर रिपोर्ट नहीं कर पाए तो उनकी सीट कैंसिल, तो उनके पास अभी कोई कॉलेज अलॉटेड नहीं है, तो वो एलिजिबल है। फिर वो एलिजिबल है जिन्होंने चॉइस फिल की थी, मतलब चॉइस फिल नहीं की थी, समझ रहे हो। अगर चॉइस फिल नहीं करोगे तो आपको कोई कॉलेज अलॉट नहीं होगा, कॉलेज अलॉट नहीं होगा तो आप ऑब्वियसली एलिजिबल हैं स्पॉट राउंड में। फिर वो लोग एलिजिबल हैं जिनकी seat was cancelled due to some deficiency, मतलब जिनकी किसी भी रीज़न की वजह से, किसी सर्टिफिकेट की वजह से, कुछ भी रीज़न हो, सीट कैंसिल हो गई थी, वो लोग एलिजिबल हैं। फिर वो लोग एलिजिबल हैं जिन्होंने विड्रॉ कर लिया था ट्वेंटी फिफ्थ से पहले, वो लोग भी बेसिकली देख रहे हो एलिजिबल वो लोग हैं जिनके पास अभी इस टाइम पे जैक दिल्ली में रजिस्टर्ड है और किसी भी रीज़न की वजह से उन पे कोई सीट नहीं है, तो वो सब बच्चे एलिजिबल हैं। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ जाके ट्राई ज़रूर करना, क्या पता कोई सीट मिल जाए। अब देखो JAC Delhi registered candidates who have taken admission in any program offered by an any of the participating university in any round are not eligible for the spot round. देखो इसमें साफ लिखा है जो जो स्टूडेंट्स को कुछ ना कुछ सीट्स मिल गई थी, ओके, एंड उनके पास अभी भी है, वो लोग एलिजिबल नहीं है स्पॉट राउंड में।
अब क्या क्या उन्हें कैरी करना है स्पॉट राउंड में? देखो मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, वहाँ पे बहुत इमीडिएट प्रोसेस चलता है। वहाँ पे जाके आप ये नहीं कर सकते कि पाँच मिनट रुक जाओ, दस मिनट रुक जाओ। जैसी आपको सीट अलॉट हुई, आपको फटाफट अपना डिमांड ड्राफ्ट, जो आपकी फ़ी है ना, वो जल्दी से जल्दी सबमिट करनी पड़ती है। ये नहीं कि अब आपका एडमिशन हो गया और अब आप बाहर जा रहे हैं और अपना डिमांड ड्राफ्ट बनवा रहे हैं, ऐसा नहीं चलेगा। आपकी सीट कैंसिल हो जाती है वहाँ पे इमीडिएटली। अभी आपको मैं बताऊंगा पढ़ के। देखो पहले तो ये बता दूं कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स इंपॉर्टेंट है वहाँ ले जाने। देखो डॉक्यूमेंट भी प्लीज़ मिस मत करना, क्योंकि एक एक डॉक्यूमेंट अगर मिस हो जाता है ना तो सीट एकदम से कैंसिल कर देते हैं और जो आपके पीछे वाला रैंक है वाला बच्चा जो बैठा होगा उसको सीट अलॉट कर देंगे। देखो print out of JAC Delhi registration form printed after July 29, मतलब ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई के बाद जो आपका जैक दिल्ली का रजिस्ट्रेशन फॉर्म था उसको आपको प्रिंट करना है। देन क्लास टेंथ की marksheet original and one photocopy, photocopy जरूर लेके जानी है सबकी, और एक नहीं तो दो तीन जरूर लेके जाना। ओके, देन क्लास ट्वेल्थ की marksheet, then category certificate, then demand draft. Demand draft आपको वहां कितने का देना है? नाइन्टी फाइव थाउजेंड का। नाइन्टी फाइव थाउजेंड का डिमांड ड्राफ्ट देंगे तब आपकी सीट कंफर्म करेंगे वो लोग, और ये आपको इमीडिएट देना है, ठीक है। और no other mode of payment will be accepted, सिर्फ आपको डिमांड ड्राफ्ट देना है, ये नहीं कि आप वहाँ बैंक के थ्रू कर रहे हैं या किसी और के थ्रू कर रहे हैं, आपको सिर्फ डीडी देना नाइन्टी फाइव थाउजेंड का। फिर मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट जो कि आपको ब्राउचर में मिल जाएगा सेक्शन सेवन पॉइंट टू, जो भी इंफॉर्मेशन ब्राउचर आया था ना जैक दिल्ली का, वहां पे आपको मिल जाएगा। अब यहाँ देखो साफ साफ लिखा है candidate can accept any seat available by paying the seat acceptance fee जो कि है ninety five thousand immediately through DD in favour of JAC Delhi payable at New Delhi. Okay, जो भी हमारा वहाँ पे कॉलेज में ही भली वहाँ पे जाके आपको सबमिट करना पड़ेगा जैसी सीट अलॉट होगी। No other mode of payment will be accepted, साफ लिखा है no extra time will be provided for making the DD after seat is offered. वो सीट ही कैंसिल कर देंगे अगर आप टाइमली नहीं दोगे। Candidates being admitted in spot round will will be marked freezed and will not be considered for any branch upgradation. मान लो मेरे को बायोटेक मिल गई NSUT की, तो मैं आगे एलिजिबल ही नहीं हूँ कि ब्रांच अपग्रेडेशन मेरी हो। जो आपको सीट मिल गई वो आपकी फिक्स रहने वाली है। फिर फिर जो आपकी चॉइसेस, जो आपने चॉइसेस फिल की थी, मान लो मेरे को कुछ अलॉट नहीं हुआ बट मैंने सारी चॉइसेस फिल की थी, तो उस चॉइसेस के बेसिस पे आपका एडमिशन नहीं होना, आपका एडमिशन उसके बेसिस पे होना है जो आपकी वैकेंसी के लिस्ट आनी है।
वहाँ पे आपके देखो क्या मैं आपको थोड़ा आइडिया दे देता हूँ। जब आप जाओगे वहाँ पे आपके सामने वैकेंसीज रख देंगे कि इतनी सीट इसमें खाली है, अब जल्दी से डिसाइड करो आपको कौन सा कॉलेज कौन सी ब्रांच लेनी है। आपको जल्दी से एक दो मिनट के अंदर डिसाइड करना होता है, देन उसके बाद आपको इमीडिएटली अपने डॉक्यूमेंट शो करने पड़ते हैं वहाँ पे। नहीं करते ये टाइम लिया आप तो वो एडमिशन कैंसिल कर देते हैं, आगे जो स्टूडेंट्स बैठे होते हैं उनको फिर अपॉर्चुनिटी मिलती है उस चीज़ की। ओके, तो मेनली तो इतना ही था। अब देखो एक चीज़ और, मान लो अगर आपने 95,000 जो दे दिए तो वो फिर नॉन रिफंडेबल है, वो आपको वापस नहीं मिलेंगे। अगर आपको विड्रॉ भी करनी है वो, वो आपके गए पैसे। तो इसलिए बहुत सोच समझ के स्टेप लेना, ऐसा नहीं कि कुछ भी ले लिया फिर बाद में रिग्रेट कर रहे हो, ठीक है। तो होपफुली आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। और ना चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जैसे अभी वैकेंसी लिस्ट आएगी उसको मैं प्रॉपरली डिस्कस करूंगा, किस रैंक पे क्या पॉसिबिलिटी आपकी बनने वाली है वो मैं आपको अच्छे से बताऊंगा क्या क्या रहता है। फिर प्लस अब देखो स्पॉट राउंड जो हो रहा है वो मेरे ही कॉलेज में हो रहा है, एक्चुअली मैं भी NSUT का हूँ तो मेरे को आइडिया है कि कैसे कैसे सारी चीज़ें होती हैं। तो मतलब सब मैंने देखा है पिछले दो साल में जैसे भी प्रोसीजर चला है, तो मैं आपको अच्छे से बता सकता हूँ सब कुछ। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, सारे अपडेट्स टाइमली मैं आपके पास लाता रहूँगा। प्लस नीचे का Telegram Channel मतलब डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वो ज्वाइन कर लो, वहाँ भी मैं अपडेट्स देता रहता हूँ। जैसे कोई सर्टिफिकेट हो गया, कोई पीडीएफ हो गया, अब जैसे ये पीडीएफ है ये मैं वहाँ पे भी अपलोड कर दूंगा एक बारी, तो इसलिए उसको भी कर लो सब्सक्राइब, क्योंकि अब जैसे डेट्स में अगर कोई चेंजेस आते हैं या फिर क्या आपके वैकेंसी लिस्ट भी जैसे मैं वहीं अपलोड कर दूंगा, तो इसलिए उसको कर लो एक बार सब्सक्राइब। बाकी कमेंट सेक्शन ओपन है, इंस्टा आईडी मैंने दे रखी है, वहां जाके कोई भी डाउट आता है, कोई भी डाउट आप पूछ सकते हैं। ओके, तो मिलते हैं अब अगली वीडियो में, टिल then bye.